Hello friends, Ram net JRF channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम nta net paper 1 और पेपर 2 दोनों की तैयारी करवाते हैं, वो भी एक सिस्टमेटिक तरीके से। पेपर 2 है हमारा हिंदी साहित्य। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हमारा paper 1 है उसकी unit- 1 teaching aptitude शिक्षण अभिक्षमता के हम important MCQs देखेंगे, जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आप इन क्वेश्चनों को करते हो तो आपके एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन बहुत हेल्प करेंगे और इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है। तो आइए इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो आपके लिए जानदार और शानदार होने वाली है। तो आइए हमारा क्वेश्चन देखते हैं। इकतालीसवां फोर्टी वन क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण सर्वाधिक अपेक्षित उद्देश्य होता है? ए छात्रों के व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन, बी छात्रों के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास, सी छात्रों के चरित्र का निर्माण और डी एक उप-, एक उपयुक्त नौकरी के लिए चयन करना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ए। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का सर्वाधिक उपेक्षित उद्देश्य माना जाता है, यानी सबसे अच्छा उद्देश्य कौन सा माना जाता है? तो छात्रों के व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन लाना किसका शिक्षण का सर्वाधिक उपेक्षित उद्देश्य माना जाता है, छात्रों के व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन लाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 42, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे कारक शिक्षण दक्षता के लिए मूल रूप से आवश्यक हैं? ए शिक्षण कौशल में नैपुण्य, बी शिक्षण की विभिन्न तकनीकों के प्रयोग में नैपुण्य, सी शिक्षण के उचित साधनों के उपयोग और प्रौद्योगिकी में नैपुण्य और डी उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा डी उपरोक्त सभी। ये सभी कारक शिक्षण दक्षता के लिए मूल रूप से आवश्यक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए अच्छा संप्रेक्षक एक अच्छा अध्यापक नहीं हो सकता, बी संप्रेक्षक का संप्रेक्षक को हास्य का अच्छा बोध होता है, सी संप्रेक्षक को विस्तृत पठन का ज्ञान होता है और डी संप्रेक्षक को सभी भाषाओं का ज्ञान होता है। तो इसमें हमें नहीं पर ध्यान देना है। तो फ्रेंड्स हम सब स्टूडेंट से नहीं पर ध्यान नहीं देते और जो हमें क्वेश्चन आता है उसको भी गलत करने कर देते हैं, तो हमें नहीं पर फोकस करना है। तो इसमें पूछा गया है कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो ए हमारा राइट आंसर होगा कि अच्छा संप्रेक्षक एक अच्छा अध्यापक नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन है हमारा फोर्टी फोर, एक सफल शिक्षक वही होता है जो वह अपने विषय को अच्छी तरह से जानता हो, बी जिसकी कक्षा का परिणाम शत प्रतिशत आता हो, सी छात्रों के लिए अभिगम्य एक्सेसिबल हो और डी उसके लेख प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में प्रकाशित हों। तो एक सफल शिक्षक कौन होता है? वह होता है, इसका हमारा राइट आंसर होगा ए, वह अपने विषय को अच्छी तरह से जानता हो। तो एक सक्सेसफुल टीचर वही होता है जिसको अपने सब्जेक्ट की पूरी नॉलेज हो। तो इसका राइट आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि एक शिक्षक अपनी आय बढ़ाना चाहता है तो उसे निम्नलिखित में से कौन सा उपाय करना चाहिए? ए अतिरिक्त समय के दौरान कोचिंग संस्थाओं में पढ़ाना, बी शिक्षण संस्थाओं में अधिक पारिश्रमिक वाले कार्य करना, सी शिक्षण के अलावा अन्य संविदात्मक कार्य कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब से जुड़ना और डी पुस्तकें लिखना। तो इसका हमारा राइट आंसर है कि कोई यदि एक शिक्षक अपनी आय बढ़ाना चाहता है तो उसे निम्नलिखित में से कौन सा उपाय करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है डी पुस्तकें लिखना चाहिए। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, ए एक प्राचार्य के रूप में आप अपने शिक्षक के सहयोगी को किस कार्य के लिए प्रोत्साहित करोगे? ए भारत और विदेशों में सेमिनार और सम्मेलनों में भाग लेना, बी विषय के ज्ञान की वृद्धि के लिए पुनश्चर्या पाठ्यक्रम रिफ्रेश कोर्स में भाग लेना और सी दलितों के उत्थान के लिए सामुदायिक सेवा करना या डी उपरोक्त सभी। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। एक प्राचार्य यानी एक प्रिंसिपल के रूप में आप अपने जो शिक्षक सहयोगियों को किस कार्य के लिए प्रोत्साहित करोगे? तो इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक शिक्षक निम्न में से किस प्रकार की गतिविधियों में अपने छात्रों के बीच सबसे अधिक प्रभावी ढंग से सामाजिक और नैतिक मूल्यों को आत्मसात करने में सहायता कर सकता है? ए मूल्यों पर व्याख्यान देकर, बी टीवी कार्यक्रमों को दिखाकर, सी छात्रों में सह पाठ्यक्रम गतिविधियों के सक्रिय रूप से सम्मिलित करके और डी धार्मिक उत्सवों का अवलोकन करवाकर। तो इसका हमारा राइट आंसर है सी छात्रों को सह पाठ्यक्रम गतिविधियों में सक्रिय रूप से सम्मिलित करके। अगला क्वेश्चन है हमारा फोर्टी एट, एक शिक्षक अपने आप को एक प्रभावी संप्रेक्षक के रूप में स्थापित कर सकता है यदि वह ऑप्शन देखते हैं। उपयुक्त सामग्री, शिक्षण सामग्री का उपयोग करता है। बी, जो सिखाता है उसका छात्रों को उसका अर्थ समझने में सहायता करता है। सी, शिक्षण अवधि में प्रश्न पूछता है। और डी, छात्रों को विषय पर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर उपलब्ध करवाने में सहायक होता है। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा फोर्टी एट का हमारा राइट आंसर है बी, जो सिखाता है उसका छात्रों का अर्थ समझने में सहायता करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षण का क्या तात्पर्य है? ए, पाठ्यपुस्तक में दी गई जानकारी को प्रस्तुत करना, बी, कक्षा में प्रश्न पूछना और परीक्षाओं का आयोजन करना, सी, छात्रों को परीक्षा के लिए तैयारी और उत्तीर्ण होने में सहायता करना और डी, छात्रों के लिए अधिगम प्रक्रिया को सुकर बनाना, सुकर यानी सुलभ बनाना। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा डी, छात्रों के लिए अधिगम प्रक्रिया को आसान बनाना। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षण का यह तात्पर्य है कि वह छात्रों को जो वो अधिगम कर रहे हैं उस प्रक्रिया को इजी बना देना, ये उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षण का तात्पर्य है। अगला क्वेश्चन है पचासवां हमारा, एक शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावी, अधिक प्रभावी बना सकता है यदि वह ए, विषयों का विशेषज्ञ हो, बी, विषय को पढ़ाने में काफ़ी अनुभवी हो, सी, शिक्षार्थियों के पूर्व ज्ञान को ध्यान में रखे और डी, विभिन्न प्रकार की सामग्री, शिक्षण सामग्री का उपयोग करता हो। तो इसका हमारा राइट आंसर है सी, शिक्षार्थी के पूर्व ज्ञान को ध्यान में रखकर शिक्षण कार्य कर रहा हो, जिससे शिक्षक अपनी शिक्षण अपनी शिक्षण प्रक्रिया को अधिक प्रभावी बना सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्थिति में कॉलेज शिक्षक वास्तव में छात्रों के लिए सहायक हो सकता है? ए, कक्षा में श्रुत लेखन करवाए, बी, वह अपने मूल्यांकन में निष्पक्ष रहे, सी, छात्रों की छात्रों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करता हो, डी, कक्षा में पाठ्यक्रम को पूरा करवाना। तो इसका हमारा राइट आंसर है सी, छात्रों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करता हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 52, उच्च शिक्षा में अध्यापन का सबसे वांछित परिणाम कौन सा है? ए, विद्यार्थियों की उपलब्धियों में वृद्धि, बी, विद्यार्थियों की स्वतंत्र सोच के स्तर में वृद्धि, सी, शत प्रतिशत परिणाम और डी, विद्यार्थी किसी विषय का ज़्यादा अधिमान दे। तो 52 का हमारा राइट आंसर है बी, विद्यार्थियों की स्वतंत्र सोच के स्तर में वृद्धि करना। अगला क्वेश्चन है हमारा, पुस्तकें संचार का एक शक्तिशाली स्रोत हो सकती हैं यदि ए, सामान्य सारांश प्रदान कर सके, बी, पाठ्य सामग्री दृष्टांत दर्शक इल इलस्ट्रेटिव है, सी माध्यम हिंदी है और डी यदि पाठ्य सामग्री को अच्छी छाप के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी पाठ्य सामग्री दृष्टांतक दर्शक है। ये पुस्तकें संचार का एक शक्तिशाली स्रोत हो सकती हैं यदि वह पाठ्य सामग्री दृष्टांत दर्शक हो, यानी जो स्टूडेंट्स में पढ़ रहे हैं उन्हें आसानी से समझ में आ जाए। अगला क्वेश्चन है हमारा 54, निम्नलिखित में से कौन सा परिणाम प्रभावी शिक्षण का सबसे सबसे सही प्रकार से प्रतिबिंबित करता है? ए छात्रों की उपस्थिति, बी विशेष सम्मान, सी छात्रों द्वारा पूछे सार्थक प्रश्न और डी कक्षा में पूर्ण रूप से शांति होना। तो 54 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी छात्रों द्वारा पूछे गए सार्थक प्रश्न को परिणाम प्रभावी शिक्षण की सबसे सही प्रकार से प्रतिबिंबित करता है, छात्रों द्वारा पूछे गए सार्थक प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कक्षा शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य कौन सा है? ए जानकारी देना, बी जिज्ञासु मन को विकसित करना, सी छात्रों के व्यक्तित्व का विकास करना और डी छात्रों की परीक्षाओं में उत्तीर्ण होने में सहायता करना। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी जिज्ञासु मन को विकसित करना। कक्षा शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि जिज्ञासु मन को विकसित करना, यानी स्टूडेंट्स में क्वेश्चन करने की भावना को विकसित करना। इसका हमारा राइट आंसर है बी। तो फ्रेंड्स, आज हमने इस वीडियो में इम्पोर्टेंट MCQs किए हैं, तो आपके ये क्वेश्चन कितने सही हुए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, और आपके आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इसे शेयर करें। जो भी स्टूडेंट्स हिंदी मीडियम से paper 1 की तैयारी कर रहे हैं उन सभी को इन वीडियोज़ का लाभ पहुंचे। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहिए। Thank you.